So hello guys welcome back to the new video तो पिछले कुछ महीनों से yamaha r3 के लॉन्च होने की जो न्यूज़ थी वो इंटरनेट पर वायरल थी और वो न्यूज़ ये थी कि yamaha इंडिया अपनी yamaha r3 को इस Diwali लॉन्च कर रहा है। तो दोस्तों आप सब यही सोच रहे हो कि यार अब तो Diwali भी निकल गई और yamaha r3 का अब तक कोई भी अता पता नहीं है। तो दोस्तों बेसिकली आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं कि yamaha ने अभी तक अपनी yamaha r3 को लॉन्च क्यों नहीं किया और अब ये वाली बाइक कब तक लॉन्च होने वाली है। तो गाइस वीडियो काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना और वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप मत करना। और गाइज अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो चले गाइज अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो दोस्तों ये न्यूज़ पूरी कंफर्म है कि yamaha इंडिया अपनी yamaha r3 के बी एस सिक्स वर्जन को इंडिया के अंदर लॉन्च करेगा, बट अभी इस बाइक की लॉन्चिंग में गाइस थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है और ये वाली बाइक कब लॉन्च होएगी वो जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखना और वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप मत करना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें इस बाइक में क्या कुछ देखने को मिलता है। तो यहाँ पर बात की जाए इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर गाइस आपको काफी पावरफुल इंजन इस बाइक में देखने को मिलता है, जो कि है 321 सीसी inline two cylinder four stroke eight valve liquid cooled engine. और ये जो बाइक है वो जीरो टू हंड्रेड सिर्फ पहुंच जाती है छह सेकंड में। वहीं अगर बात करें इस बाइक की पावर आउटपुट के बारे में, तो यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक से 42 पीएस की मैक्सिमम पावर देखने को मिलती है और ये वाली जो बाइक है वो 29 न्यूटन मीटर के आसपास का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है। और यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के अंदर सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलता है, 14 लीटर का आपको उस बाइक के अंदर फ्यूल टैंक देखने मिलता है। और वहीं अगर बात करें इस बाइक के कर्व वेट के बारे में, तो इस बाइक का 170 केजी का हमें कर्व वेट देखने को मिलता है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के सस्पेंशन सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन देखने मिलते हैं और यहाँ पर आपको रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं। और वहीं अगर बात करें इस बाइक की लुक्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में कुछ इस तरह की एलईडी हेडलाइट इस बाइक में देखने को मिलती है और यहाँ पर इस बाइक का जो फ्रंट लुक है वो काफी ज्यादा बढ़िया है। और वहीं अगर बात करें इस बाइक की रेयर प्रोफाइल के बारे में, तो कुछ इस तरह की आपको इस बाइक की रेयर प्रोफाइल देखने को मिलती है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के ब्रेक सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में 298 mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है और यहाँ पर आपको उस बाइक के रेयर में 220 mm की रेयर में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। और as a safety point of view आपको इस बाइक के अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस देखने को मिलते हैं, जो कि आपकी सेफ्टी को काफी ज्यादा इंक्रीज कर देते हैं। यहाँ पर बात की जाए टायर साइज के बारे में, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में 110 mm सेक्शन का टायर देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको उस बाइक के रेयर में 140 mm सेक्शन का टायर देखने को मिलता है और आपको फ्रंट और रेयर में 17 इंचेस के व्हील इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर दोस्तों बात करें इस बाइक के डायमेंशन के बारे में, तो कुछ इस तरह के डायमेंशन आपको इस बाइक के देखने को मिलते हैं।
बात करें कंसोल के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको कुछ इस तरह का फुली डिजिटल कंसोल इस बाइक के अंदर देखने को मिलता है और इस कंसोल के अंदर आपको काफी सारी जानकारियां देखने को मिल जाती हैं। और इसके अलावा आप इस कंसोल को ब्लूटूथ के जरिए अपने फोन से भी कनेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर इंडियन मार्केट के अंदर ये वाली जो बाइक है वो Ninja 300, Apache R R three ten, B M W G three ten R R और ऐसी कई सारी बाइक को ये वाली जो बाइक है वो खड़ी टक्कर देने वाली है। और वहीं अगर बात करें इस बाइक के लॉन्च डेट के बारे में तो दोस्तों जो yamaha के चेयरपर्सन है इंडिया के, उन्होंने एक इंटरव्यू में कंफर्म किया था कि वो आने वाले समय में अपनी Yamaha R7 और Yamaha MT-010 को इंडिया के अंदर लॉन्च करने वाले हैं। और अभी कुछ महीने पहले उन्होंने अपनी इन दोनों बाइक्स को अपनी वेबसाइट पे टीज किया था। तो यहाँ पर दोस्तों इन दोनों बाइक्स के साथ yamaha अपनी Yamaha r3 को इंडिया के अंदर लाने वाला और ये एक पूरा कंप्लीट बिल्डअप यूनिट होने वाला है जिसको गाइस बाहरली कंट्री से एक्सपोर्ट किया जाने वाला है। और इस बाइक की जो असेंबली है वो गाइस पूरी बाहर से इंडिया में होके आने वाली है। तो गाइस आप में से कौन कौन इस बाइक के लॉन्च होने का बेसब्री से वेट कर रहा है तो ये तो आपको हमें प्लीज कमेंट करके बताना है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक की एक्स शोरूम प्राइस के बारे में तो दोस्तों अगर ये वाली बाइक इंडिया के अंदर लॉन्च होती है तो इस बाइक का थ्री लाख एटी थाउजेंड के आसपास का एक्स शोरूम प्राइस हमें देखने को मिलेगा। और guys in terms of look, features और इंजन रिफाइनमेंट के हिसाब से ही जो प्राइस है इस बाइक को सूट करता है। बाकी आपको ये वाली बाइक कैसी लगती है प्लीज हमें कमेंट करके बताना। और दोस्तों अगर आपका इस वीडियो को रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपका तब रिप्लाई कर दूंगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।